दांट साफ करने के लिए मुलायम ब्रिसल्स वाले ब्रश का प्रयोग करें एक मटर के दाने जितनी मात्रा में टूथपेस लें ब्रश को अंगुठे और उंगलियों के बीच सही तरीके से पकड़ें दांटों को ब्रश करना जुरूरी है क्योंकि मुँके अंदर करोरों बैक्टीरिया होते हैं जो दांटों, मसूडों, जीव वो पूरे मुँ में रहते हैं मुँ में उपस्तित ये बैक्टीरिया प्लाग का निर्मान करते हैं जो दांतों को नुकसान पहुंचाता है, जिने दूर करना जुरूरी है। दांतों की नियमित सफाई और सही तरीके से ब्रश करना चाहिए। क्रमबद तरीके से सभी दांतों को पूरी दरह से साफ करें, जिससे दांतों की हर एक सतह साफ हो सके। दातों की बाहरी, अंद्रूनी और उपरी सतह को ठीक से ब्रश करें दातों को एक ओर से साफ करना शुरू करें ब्रश को दातों और मसूरों के जोड़ पर 45 डिगरी पर रख कर उपर से नीचे की ओर चलाएं दात साफ करने की शुरूआत उपरी जबरे के सबसे अंद्रूनी दातों से करें एक बार में तीन से चार दातों को साफ करें ब्रश को आगे पीछे चलाएं, ब्रश को आराम से और धीरे धीरे चलाएं, अधिक जोर ना लगाएं एक एक करके पूरे उपरी जबड़े को साफ करें पहले उपर के दातों की बाहरी और फिर अंधरूनी सते को साफ कर लें उपर के दातों को साफ करने के बाद नीचे के जबड़े के दातों को साफ करना शुरू करें नीचे के दातों को भी उसी क्रम में, लेकिन नीचे से उपर की ओर साफ करें ब्रश को इस तरह से पकड़ें कि सभी दात ठीक से साफ हो पाए इसके बाद धीरे धीरे ब्रश को गोला कार क्रम में घुमाएं जिससे brush के bristles मसूणों की सतह तक पहुँच सकें ये क्रम पूरा होने के बाद brush के bristles को दाटों की उपरी सतह, यानि चबाने वाली सतह पर घुमाएं इसके बाद उपर और नीचे के सामने वाले दाटों की अंदरूनी सतह को साफ करने के लिए ब्रश को सीधा पकड़ें और सामने से पीछे की तरफ चलाएं अंत में जीब को साफ करने के लिए ब्रश के ब्रिसल्स की सामने वाली सतह का प्रयोग करें अपने ब्रश को हर तीन महिने बाद या फिर जैसे ही ब्रिसल्स टेढ़े होने लगें तब बदल देना चाहिए नियमित रूप से ब्रश करें जिससे आपके दाथ स्वस्त रहें